हेलो दोस्तों मेरे चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है हाँ जम बनाएंगे हलवा पूरी और काले चने की सबजी बनाना शुरू करेंगे तो मैंने गैस पर कुकर रख दिया एक बाउल पानी का कुकर में डाल देंगे तो मैंने ये आद दे बाउल चने के लिए हुए दालेंगे एक चमाची नमक कर देते हैं एक सीटी आने तक इनको पका देते हैं एक सीटी आ चुकी है गैस को बन कर देते हैं को कर का प्रेशर कम हो गया है इसको खूल के देखते हैं ये बिल्कुल अच्छे से पक चुके तो इनका पानी निकाल लेते हैं तो चना बनाने के लिए उस मसाला लेंगे एक चमच लाली मिर्ची पाउडर एक चमच दर्या पाउडर आदी चमच अल्दी पाउडर आदी चमच आम चूर तो आदी चमच गरम मसाला थोड़ा पानी मिला के मसाले का पेश्ट मुना लेगे तो इब मसाले का पेश्ट मुना लिया है इसको साइड में रख देते हैं तो पेन हमारा गरम हो गया है एक चमच तेल डालेगे तेल हमारा गरम हो गया है तो आदी चमच जीर डाल देगे जीरा मारा पक चुका है मसाले का पेश्ट डाल देते हैं तो इसको मिक्स कर देते हैं मसाले को अच्छा सा पकाएंगे मसाला गर अच्छे से पक चुका है तो चले डाल देते हैं और अच्छे से मिक्स करेंगे मसाले में चोथ है चमच नबग डालती हूं नमक मैंने पहले भी डाला था तो पांच साथ मिन्ट डकन लगा कि पगा लेते हैं चले को आठ विन्ट हो चुकी है डकन लटागी देखते हैं तो यह अच्छे से पक चुका है गैस को बन कर देते हैं बनाएंगे हल्वा तो मैंने गैस पर कड़ाई रख दिये इसमें डालों नीगी कि यह मारा पंगल जुका है तो मैंने आधी कटोरी सुजी के लिए हुई है यह डाल देते हैं और इसको चला आते हैं और इसको अच्छा पून देगे सुजी को तो इस सुजी अच्छे से पक चुगी है इसका कलर भी चेंज हो चुका है तो इसमें मैं डालोंगी कुछी ड्राइफ रूट बदाम काजू पिस्ता तो इनको भी साथ साथ पका देंगे उन मैंने आधी कटोरी चिनी लेई हुई है यह डाल देते हैं कि मिक्स कर देंगे तो मैंने इसी कटोरी से सुजी लही थी आधी कटोरी दो कटोरी पानी देंगे एक कटोरी और डाल देते हैं पानी कोट तब तक जले नहींगा इतने की चलाना आए तो देखें पानी मारा जलना शुरू हो रहा है यह भीन कुल सुख जाएगा पानी मारा कम हो गया है इसको गैस को बन कर देते हैं कि इसमें बिलकुल पतला लई है यह तो गैस को कर देते हैं बंद इसमेंने पाता ले लिया है आधी चमच नमक डालेंगे और एक चमच हजवायन डालेंगे थोड़ा हम मसल के डालेंगे जवायन को थोड़ा थोड़ा पानी डालके आटा लगाएंगे पी से थोड़ा सा टाइट आटा लगाएं पूरी का आटा मारा लग गया है थोड़ा टाइट आटा है रोपी से आटा ले लिया है तो थोड़ा हम तेल लगा लेंगे आटे के भी चकले के भी तो इसके छोटे छोटे पेड़ों बना लेंगे पूरी बेलना शुरू करते हैं पूरी को ऐसे उठाएं और बेल दें इसके सुखाटा बिल्कुल ने लगाना पूरी के ते पूरी हमारी बिल्के तयार होगी है इसको एक प्लेट में निकाल लेते हैं मैं आपको एक पूरी और बताती हूं फिर्शे उठाएं और बेल दें फिर्शे उठाएं और बेल दें इसको तो यह पूरी भी मारी बिल चुकी है तेल नमारा गरम हो चुका है पूरी को डाल देते हैं दीरे से डाले तो यह पूरी अमरी अच्छे से फूरी के उपरा आ रही है दूसरी साइड से और शेक लेते हैं इसको तो यह पूरी दोनु साइड से अच्छी सीख चुगी है इसको बाल निकाल लेते हैं दूसरी पूरी को डाल देते हैं इसको एक ब्लेट में निकाल देते हैं दूसरी पूरी को डाल देते हूं तो यह फूरी यह फूरी हमारे अच्छी से खोल चुकी है यह दोनु साइड से अच्छी सीख चुगी है इसको एक ब्लेट में निकाल लेंगे इस पूरी को डाल देते हैं दूसरी शाइड पढ़त देते हैं इस रह से भी कोगर पर जुब ट्राइ करें और चेन्नेल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब भी कर लेना झाल झाल